9.2.2 क्या होता है जब धात्वें जल से अभिक्रिया करती हैं? अधिक अभिक्रिया शील धात्वें, सोडियम, पोटेशियम तथा लीथियम, ठंडे जल से अभिक्रिया करके धात्विक हाइड्रोकसाइड, हाइड्रोजन गैस और अत्यधिक मात्रा में उश्मा उत्पन करती अर्थात यहां उश्मा छेपी अभिक्रिया होती है मैगनीशियम जैसी कम अभिक्रिया शील्धातु ठंडे जल के साथ मन्द अभिक्रिया करती है परन्तु गर्म जल या जलवाश्प के साथ तेजी से अभिक्रिया करती है और मैगनीशियम हाइड्रोकसाइड तथा हाइड्रोजन गैस बनाती है बनी हुई हाइड्रोजन गैस के बुल्बुले बची हुई धातु की सतह से चिपक जाते हैं अता धातु तेरना आरंभ कर देती है बनाती है समाने ताप पर तांबा चांदी सोना आदी धातुएं जल के साथ अभिक्रिया नहीं करती 9.2.3 क्या होता है जब धातुएं अम्लों से अभिक्रिया करती है हम जानते हैं की धातुएं तनु अम्लों के साथ अभिक्रिया करके संगत लवण तथा हाइड्रोजन गैस उत्पन करती है मैगनिशियम जिंक और लोहे की तनू हाइड्रोक्लोरिक अमल से अभिक्रिया का समिकरण लिखिए क्या सभी धातुएं इसी प्रकार अभिक्रिया करती है सक्रियता श्रेणी में अधिक सक्रिय धातू से कम सक्रिय धातू की ओर जाने पर अमले के साथ क्रिया शिल्दा कम होती जाती है कम क्रिया शिल्दातू जैसे सोना और प्लैटिनम तनू अमले के साथ अभिक्रिया नहीं करती है तामबा सांद्र नाइट्रिक अमल से क्रिया कर कॉपर नाइट्रेट नाइट्रोजन डाइओकसाइड गैस और पानी बनाता है सोना और प्लेटिनम धातुएं सिर्फ अमलराज, एक्वारेजिया, तीन भाग सांद्र सेल तथा एक भाग सांद्र हनो थी से ही क्रिया करती है अब हम देखेंगे विभिन धातुएं को कैसे प्राप्त किया जाता है, उन्हें वातावरण के प्रभाव से कैसे बचाया जा सकता है, साथे उन्हें अन्य धातुएं के साथ मिश्रित कर कैसे अधिक उपयोगी बनाया जा सकता है